Patna के बुद्धा कॉलोनी थाना क्षेत्र के दुजरा में रहने वाले Ravi की गुत्थी आखिरकार सुलझा ली गई है। Patna Police ने बड़ा खुलासा किया। आपको बता दें कि पिछले दिनों Ravi के घर में उसका शव बरामद हुआ था और इस पूरे मामले की जांच कोतवाली के डीएसपी कृष्ण मुरारी कर रहे थे। और जिस प्रकार से पूरे घटनाक्रम की जो बातें सामने आई थी कि Ravi अपने घर में अकेले रहता था, पूरा परिवार उसका बोरिंग रोड के मकान में रहता था और Ravi के मकान में डेंटिंग पेंटिंग का भी काम चल रहा था और Ravi से उसकी पत्नी का विवाद चल रहा था और Ravi की एक गर्लफ्रेंड थी। लगातार जब हत्या हुई तो पुलिस ने यह मामला जानकारी इकट्ठा करने का काम किया और पुलिस पेंटर के पेंटर और उसकी गर्लफ्रेंड को लेके इस एंगल में जांच करने का काम किया और जो जानकारी मिली कि Ravi की हत्या करके अपराधी जो हैं वो सोने की जेवरात लेके फरार हो गए थे। और उसके बाद पुलिस ने जब पूरे मामले की जांच की, पुलिस घटनास्थल पर पहुंच के तब इस पूरे मामले की जानकारी इकट्ठा की और उनकी पत्नी से लेके गर्लफ्रेंड से लेके पेंटर से लेके तमाम लोगों से पूछताछ की। लेकिन जो पुलिस की जांच का जो एंगल था वो सबसे अहम कड़ी जो पुलिस ने इकट्ठा की कि Ravi के घर में जो सोने के जेवरात रखे हुए थे तो नकली जेवरात, आर्टिफिशियल जेवरात जो थे वो अपराधियों ने अपने साथ नहीं ले जा नहीं ले गए थे और जो सोने के असली जेवरात थे वो कहीं ना कहीं जो अपराधी थे वो अपने साथ ले गए थे। तो आप समझिए कि इस पूरे घटना और पुलिस पुलिस जो है अपराधी तक पहुंचने की मुख्य जो पात्र थे, जो असली गहना थे, इससे साफ तौर पे यह जाहिर हो गया कि जो भी अपराधी Ravi की हत्या करके जो असली गहने ले गए थे वो सोने की परख रखता था। पुलिस बैक टू बैक लगातार इस पूरे मामले की जांच की और उसके बाद दो आरोपियों की गिरफ्तारी हुई जो पहले Ravi के घर में किराए के मकान में रहते थे, पेशे से सोनार थे। Ravi के साथ उन्होंने नशा किया और उसके बाद विवाद इतना बढ़ा तो उसके गला दबा के फिर जो Ravi की हत्या कर दी गई और उसके बाद अपराधी सोने के जेवरात लेके आराम से फरार हो गए। पुलिस ने तमाम तकनीकी अनुसंधान में यह पता लगाया कि आखिर ये मोबाइल किनका ऑन था। अनुसंधान जो बेहतर तरीके से जो तकनीकी अनुसंधान किया गया जिसमें दो लोगों की गिरफ्तारी हुई जो घटना को अंजाम देने के बाद चार चक्का वाहन से नेपाल से होते हुए सीतामढ़ी चले गए और उसके बाद पुलिस ने जो जांच तेज की और उसके बाद दो आरोपियों की गिरफ्तारी हुई। लगातार पूछताछ के बाद तमाम चीजों का खुलासा हुआ। इस पूरे घटनाक्रम को अपराधियों ने किस प्रकार से प्लान किया, तमाम चीजों की जानकारी Patna के सेंट्रल एसपी चंद्र प्रकाश दे रहे हैं और कहीं ना कहीं Patna के जो कोतवाली के डीएसपी किस कृष्ण मुरारी ने इस ब्लाइंड केस का एक बेहतर तरीके से खुलासा किया और घटना किस प्रकार से अपराधियों ने अंजाम दिया, तमाम बारीकी बारीकी को और सिलसिलेवार तरीके से कैसे घटना को अंजाम दिया गया, ये तमाम बातों को पटना सेंट्रल कह रहे हैं। जरा आप भी सुन लीजिए।
आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोगों का स्वागत है। दिनांक 10 अगस्त 2024 को बुद्धा कॉलोनी थाना क्षेत्र में जो दुजरा इलाका है, वहां से सूचना प्राप्त हुई थी कि एक घर में बंद कमरे के अंदर जो है एक मृत व्यक्ति का शव पाया गया था। तो इसके आलोक में अनुसंधानकर्ता और जो थानाध्यक्ष है वो तुरंत वहां पहुंचे और उन्होंने जो है अनुसंधान स्टार्ट किया और इसमें काफी जो है गहराई से अनुसंधान स्टार्ट किया गया। अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी के द्वारा अपने नेतृत्व में एक एसआईटी का गठन भी किया गया था और इसमें तकनीकी और जो मानवीय आसूचना संकलन है दोनों बिंदु पर बहुत ही गहराई से किया गया। तो इसमें जो है जब अनुसंधान आगे बढ़ा तो कुछ बातें जो निकल के सामने आई जो आपको यहाँ पे प्रदर्शन की जा रही है वो है कि इसमें दो तीन चीजें जो निकल के आई कि जो घटना करने के बाद जैसे कि आप लोगों को पता चला होगा कि इसमें जो है कुछ सामान जो है वहां से चोरी कर ली गई थी। उस संबंध में जो सोना और जो चांदी और अन्य जेवरात जो उससे वहां से लिए गए थे उसमें पाया गया कि जो असली सोना था वो उन्होंने ले लिया था, परंतु जो जो रोल्ड गोल्ड के जो जेवरात और जो आभूषण थे वो जो है चोरी नहीं की गई थी। इससे जो है हमारी टीम को ये पता चला कि हो ना हो जो जो व्यक्ति है जो घटना कारित किए है उनको जो है सोने के जो व्यापार है उससे रिलेटेड है। तो इस संबंध में जो हमने बहुत ही महत्वपूर्ण हमारे जो ये लीड मिला और इसके साथ ही जो अन्य जो सीडीआर और जो सीसीटीवी एनालिसिस और जो आसूचना मानवीय जो आसूचना संकलन की जा रही थी इसके आधार पर जो है गहराई से जांच की गई। इस संबंध में जो है एक व्यक्ति जो उसी के घर में जहां पे घटना कारित हुई थी उसी घर में एक व्यक्ति गोलू उर्फ शिवम जो है इस पे जो है हम लोगों ने अनुसंधान किया इसके संबंध में और उनके साथ ही एक और जो किराए में रहते थे उनका नाम है यश। तो ये यश और गोलू जो है ये लोग के विरुद्ध जो है हम लोग छापेमारी किए और छापेमारी में ये पता चला कि इन्होंने जो है घटना को कारित किया। इन्होंने अपने स्वीकारोक्ति बयान में जो है इन्होंने एक्सेप्ट किया है। इन्होंने बेसिकली ये क्या करते थे, उनके साथ पार्टी करते थे। घटना वाले दिन भी जो है ये नशे में जो है कुछ ब्राउन शुगर और अन्य किसी नशे नशीले पदार्थ का सेवन किया इन लोगों ने और उसके बाद जो है कुछ झगड़ा हुआ, आपस में गाली गलौज हुआ, कुछ लेट से रेंट देने को लेकर के और अन्य बिंदुओं पर जो है इनका आपस में झगड़ा हुआ और धक्का दे करके जो है बाद में गला दबा करके जो है उसको मार दिया गया। दोनों ने मिलकर घटना को कारित किया। इसके बाद जो है उन्होंने साक्ष्य को मिटाने के जो उद्देश्य से उस, उसके ऊपर थिनर और जो पेंट का जो है उनके छिड़काव कर दिया और इसके बाद जो है जो भी सामान थे जेवरात उसके खोज किए और जिसमें कि सामान अस्त व्यस्त उन्होंने कर दिया जो भी घर में सामान थे और जो असली सोने थे वो लोग वहां से चोरी करके ले गए। इसके बाद जो है जब हमारी छापेमारी की टीम जब इनको पकड़ी तो इन्होंने अपने निशानदेही पर जो है जो उनके पटना के ही इसी रेंट वाले घर से कुछ दो एक नाक का पिन और लॉकेट बरामद करवाया जो कि वहीं से चोरी की गई थी घटनास्थल से। और दूसरा जो है इन्होंने जो है अपने पिता के बारे में बताया, जो गोलू है उसके पिता जो है सोनार का जो है व्यवसाय करते हैं, तो उनके मदद से जो है इन्होंने जो है सोने के जो भी आभूषण थे उसको मेल्ट कर दिया था और वो मेल्ट जो आभूषण था उसको भी जो है उनके निशानदेही पे हम लोगों ने जब्त कर लिया है। तो कुल जो है 123.46 ग्राम जो है ये चांदी और एक ग्राम जो है सोना जो है पिघलाया हुआ सोना जो है जब्त किया गया। और इसी के साथ कुल जो है सोना जो पिघलाया हुआ और जो लॉकेट और अन्य जो नहीं पिघलाया गया था उसको मिला करके 167.08 ग्राम का जो है हम लोगों ने जो है जब्ती कर लिया है। इस संबंध में कुछ और जो आगे बातें आई है जिसका जिनका की मदद जिन लोगों ने इनको किया था इसको घटना को मेल्ट करने में, घटना से घटना से जो भी सोने निकले उनको मेल्ट करने वगैरह में, उस संबंध में भी जो है गहराई से जांच चल रही है और जो भी व्यक्ति इसमें संलिप्त है उनको जो है हम लोग उनको भी अनुसंधान का विषय बना रहे हैं और उनके विरुद्ध भी जो है कार्रवाई की जाएगी। साथ ही इसमें दो तीन चीजें और भी की गई, जो जैसे कि आप लोगों को पता है कि सात वर्ष से सजा ज्यादा जिसमें भी कांड में रहते हैं उसमें एफएसएल का आना जो है अनिवार्य है। तो घटनास्थल पर जो है तत्क्षण मैं भी पहुंचा था और वहां पे एफएसएल की टीम को बुलाया गया था और एफएसएल की टीम ने वहां पर जो है जो भी महत्वपूर्ण जो भी साक्ष्य थे वो संकलन किए हैं। साथ ही जो है वहां पे फिंगरप्रिंट ब्यूरो की भी टीम आई थी और उन्होंने भी जो है वहां पे से फिंगरप्रिंट्स उठाए हैं। और जो है अभी हम लोग जो है माननीय न्यायालय से परमिशन लेकर के इन अभियुक्तों का भी जो है फिंगरप्रिंट उन लोगों का लेकर के उसमें मैच कराएंगे घटनास्थल से अगर मौजूदगी होती है, जिससे कि हमारे हमें जो है ट्रायल में जो है इसको जो है हम लोग कन्विक्शन की जो स्टेप तक है जो है इसको फॉलो करेंगे और आशा है कि जो है इनको कन्विक्शन दिलवाने की जो है हमारी जो कोशिश है उसमें हमें जो सफलता मिलेगी। धन्यवाद।